नमस्कार, मैं हूं सुप्रिया सिंह। शुरुआत करते हैं दिल्ली के 10 बड़ी खबरों की। राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों में गुरुवार सुबह से हो रही लगातार बारिश आज भी जारी रहने की उम्मीद। मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। तापमान में सामान्य से 4 से 5 डिग्री सेल्सियस तक की कमी आने का अनुमान। इसके साथ ही दिल्ली में बारिश को लेकर नए रिकॉर्ड बनने के आसार। अगले 24 घंटों में मौसम की करवट लेने के साथ तेज बारिश की संभावना। उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी का बड़ा दांव। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने एक बार फिर जोर देकर कहा, दिल्ली सरकार भगवान राम के आदर्शों पर चल रही है। उन्होंने कहा, अगर आम आदमी पार्टी सत्ता में आती है तो उत्तर प्रदेश के लोगों को 300 यूनिट बिजली मुफ्त कर दी जाएगी। पार्टी ने 24 घंटे बिजली उपलब्ध कराने का किया वादा। आम आदमी पार्टी के इस वादे से यूपी में चुनावी समीकरण बदलने के आसार। पूरे देश को दहलाने की साजिश में पकड़े गए 6 आतंकियों ने पूछताछ में किए कई अहम खुलासे। आतंकियों ने खुलासा किया है कि अभी इन्हें रेकी व हथियारों का इंतजाम करने के लिए कहा गया था। आईएसआई के निर्देश मिलने के बाद कई राज्यों के मेट्रो शहरों में बम धमाका करने की फिराक में थे आतंकी। दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के सूत्रों के मुताबिक पाक संगठित आतंकी मॉड्यूल का हिस्सा रहे आतंकवादियों को रेलवे पटरियों और पुलों को उड़ाने का दिया गया था प्रशिक्षण। राजधानी दिल्ली में बीते 24 घंटे में 72,000 से ज्यादा टेस्ट करने के बाद सामने आए 28 नए मामले। एक मरीज की हुई मौत। 260 मरीजों का अस्पतालों में और 11 मरीजों का कोविड केयर सेंटर में चल रहा इलाज। 110 मरीज होम आइसोलेशन में, 22 कोरोना संक्रमित हुए ठीक। राजधानी में अब एक्टिव केसों की संख्या 409। करोल बाग में बंद मॉल को लेकर आम आदमी पार्टी ने निगम पर लगाया आरोप। आम आदमी पार्टी का आरोप, करोल बाग में अनियमितताओं के चलते बंद मॉल इस समय चालू हो चुका है, जबकि इसे चलाने के लिए अभी भी औपचारिक अनुमति नहीं मिली है। आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि ये मॉल भाजपा शासित नगर निगम के कुछ नेताओं और अधिकारियों की मिलीभगत से चलाया जा रहा है, लेकिन निगम प्रशासन इसे रोकने में है नाकामयाब। लाल किला से फतेहपुर मस्जिद तक चांदनी चौक के करीब 1 किलोमीटर हिस्से को शाहजहानाबाद पुनर्विकास निगम ने गैर मोटर चालित वाहन क्षेत्र के रूप में किया है विकसित, जिसके चलते ट्रैफिक पुलिस मोटर चालित वाहनों को लेकर हुई सख्त। रोजाना करीब 50 मोटर चालित वाहनों का किया जा रहा है चालान। बता दें, चांदनी चौक में मोटर चालित वाहन चलाने पर प्रतिबंध है। दक्षिण पश्चिम दिल्ली के कई इलाकों में 20 सितंबर तक नहीं होगी पानी की आपूर्ति। पिछले दिनों दक्षिण पश्चिम दिल्ली के कई इलाकों में भारी बारिश के कारण दिचाऊ कला भूमिगत जलाशयों में आई थी समस्या। दिल्ली जल बोर्ड ने कहा, लोगों को परेशानी न हो इसके लिए पानी के टैंकरों की बुकिंग के लिए टोल फ्री नंबर 18001217744 या 8527995818 पर कर सकते हैं कॉल। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर यात्रियों को एक और एग्जीक्यूटिव लाउंज की मिलेगी सुविधा। नया लाउंज पहाड़ गेट की तरफ प्लेटफॉर्म नंबर 1 की पहली मंजिल पर बनाया गया है। विश्व स्तरीय एयरपोर्ट की तरह लाउंज को किया गया है तैयार। इस लाउंज में यात्रियों को म्यूजिक, वाईफाई, इंटरनेट, ट्रेन सूचना प्रदर्शन, खाना व नाश्ते के साथ समाचार पत्र और पत्रिकाएं, कंप्यूटर, प्रिंटर, फोटोस्टेट की भी मिलेगी सुविधा।
दिल्ली मेट्रो की ग्रे लाइन पर नजफगढ़ ढांसा बस स्टैंड खंड का 18 सितंबर को किया जाएगा उद्घाटन। डीएमआरसी ने एक बयान में कहा, केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल 18 सितंबर को संयुक्त रूप से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए गलियारे का करेंगे उद्घाटन। अधिकारियों ने बताया, इस खंड पर यात्रा सेवाएं शाम 5 बजे से की जाएगी शुरू। केंद्र सरकार ने गुजरात कैडर के आईपीएस अधिकारी राकेश अस्थाना के दिल्ली पुलिस आयुक्त के रूप में नियुक्ति को उचित ठहराया। केंद्र ने कहा, अस्थाना की नियुक्ति राजधानी में कानून व्यवस्था की चुनौतियों को ध्यान में रखते हुए की गई है। अस्थाना के अनुभव का हवाला देते हुए केंद्र ने कहा, उनके पास केंद्रीय जांच एजेंसी के साथ साथ अर्ध सैन्य बलों की निगरानी का भी है अनुभव। आप देख रहे थे दिल्ली के 10 बड़ी खबरें। हमारी बाकी खबरों की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।